दोस्तों, आज बात करेंगे अपन Shelag Delane. Shelag Delane का जन्म उन्नीस सौ उनचालीस में हुआ और मृत्यु हाल ही में 2011 में हुई थी। यानी कि Shelag Delane कंटेम्प्ररी राइटर्स में से थे। ये अपने प्लेज के लिए काफ़ी फेमस है। Shelag Delane ने एक कृति लिखना शुरू किया था जिसका नाम था ए टेस्ट ऑफ हनी। इसको इन्होंने पहले तो फिक्शन के तौर पे लिखना शुरू किया था, यानी काल्पनिक कृति के कृति के रूप में लिखना शुरू किया था, लेकिन इसे इसके ब्रिटिश थिएटर में क्रांति लाने के दृष्टिकोण से एक नाटक यानी प्ले में बदल दिया। Shelag Delane की जो कृति थी ए टेस्ट ऑफ हनी, आरंभिक तौर पर एक काल्पनिक यानी फिक्शन के रूप में थी, लेकिन बाद में वो नाटक में यानी प्ले के अंदर बदल दी गई। यह उनका पहला नाटक है, Shelag Delane का पहला नाटक है जो उन्होंने मात्र 19 साल की उम्र में उन्नीस सौ अट्ठावन में लिख दिया था। इनकी अगली रचना है ए टेस्ट ऑफ, वही रचना जो अपन डिस्कस कर रहे थे, ए टेस्ट ऑफ हनी उन्नीस सौ अट्ठावन में। यह एक किचन सिंक ड्रामा है। किचन सिंक ड्रामा के बारे में अपन आगे भी पढ़ेंगे। आधुनिक लेखकों ने रोजमर्रा के जीवन में, आम आदमी के जीवन में आने वाली समस्याओं और कठिनाइयों को लेकर के और उनको उजागर करते हुए जो ड्रामाज रचे थे, जो प्लेज रचे थे, ऐसे प्लेज किचन सिंक ड्रामा कहलाते हैं, क्योंकि यह उनके घरेलू मुद्दों को संबोधित करता है जिनका सामना पिछले लेखकों ने नहीं किया। यह हेलेन और उसकी बेटी जो की कहानी बताती है। हेलेन एक कच्ची औरत है और उसका अपने से कम उम्र के आदमी के साथ अफेयर है, जो जिम्मी नाम के एक काले नाविक के साथ रिश्ते में है, जो उसे गर्भवती करने के बाद में छोड़ देता है। जेफरी एक समलैंगिक है, सरोगेट पिता की भूमिका लेता है और जो को एक घर प्रदान करता है। लेकिन हेलन की वापसी, जो कि भविष्य के दृष्टिकोण को खतरे में डाल देती है, यह नाटक वर्ग, नस्ल, लिंग, समलैंगिकता जैसे मुद्दों पर गंभीर सवाल उठाता है। इसके बाद Shelag Delane को अपन ने स्टडी कर लिया, जिसमें महत्वपूर्ण सवाल यही बनता है टेस्ट ऑफ हनी, जो शुरुआत हुई थी एक फिक्शन के रूप में और अंततः वो एक प्ले के अंदर कन्वर्ट हो गई, एक ड्रामा के अंदर कन्वर्ट हो गई। इसके बाद अपन बात करेंगे अगले प्ले राइट के बारे में, जिसका नाम है Robert Bolt. Robert Bolt एक विपुल नाटककार और लॉरेंस ऑफ अरेबिया और डॉक्टर जिवागो की पटकथा के लिए दो बार ऑस्कर विजेता है। रॉबर्ट बोल्ट एक विपुल नाटककार है जिन्होंने लॉरेंस ऑफ अरेबिया और डॉक्टर जिवागो, इन दो पटकथाओं इन दो पटकथाओं के लिए इनको दो बार ऑस्कर पुरस्कार भी मिला था रॉबर्ट बोल्ट को। इनकी एक रचना है a man for all season, 1960 में आई थी a man for all season. यह नाटक sir Thomas More, Thomas More जिन्होंने अपन ने आगे की वीडियो में अपन पढ़ेंगे ओल्ड इंग्लिश में, थॉमस मोर जो हेनरी सेवंथ के दरबार में एक बड़े राजनेता थे, जो हेनरी सेवंथ और हेनरी एट्थ के बीच में रोमन चर्च से अलग होने को लेकर हुए संघर्ष पर आधारित था।
यह रॉबर्ट बोल्ट ने लिखा है। तो रॉबर्ट बोल्ट के बारे में अपने दो क्वेश्चन इंपॉर्टेंट बनते हैं। एक तो लॉरेंस ऑफ अरेबिया और डॉक्टर जिवागो की पटकथा के लिए इनको दो बार ऑस्कर पुरस्कार मिला। दूसरी बात, a man for all season, यह थॉमस मोर जो कि हेनरी सेवंथ के दरबार में बड़े राजनेता थे और हेनरी एट्थ के बीच में जो रोमन चर्च से अलग होने के लिए संघर्ष हुआ था उस पर आधारित है। अगले लेखक के रूप में, प्लेराइट के रूप में अपन लेते हैं जोन Joe Arten को। Joe Arten एक विपुल उत्तर आधुनिक नाटककार थे। उत्तर आधुनिक नाटककार मतलब पोस्ट मॉडर्न नाटककार थे, प्लेराइट थे, जिनका लेखन करियर बहुत छोटा था लेकिन बहुत महत्वपूर्ण था। Joe Arten, उन्होंने कुछ निंदनीय ब्लैक कॉमेडीज का निर्माण किया था, ब्लैंक कॉमेडीज का निर्माण किया था, जिसने उनके दर्शकों का मनोरंजन किया और उन्हें चौंका दिया था। उन्नीस सौ सड़सठ में चौंतीस साल की उम्र में उनकी हत्या कर दी गई थी। इनका एक नाटक आया था लूट उन्नीस सौ पैंसठ में। यह नाटक दो कृत्यों में विभाजित है, दो एक्ट्स में है। लूट दो चोरों हेल और डेनिस के भाग्य और भाग्य का वर्णन करता है। नाटक के माध्यम से ओर्टेन ने मौत के प्रति रोमन कैथोलिक चर्च के सामाजिक दृष्टिकोण और एकीकृत संस्था के रूप में पुलिस पर व्यंग्य किया है। इनका एक प्ले आया था एंटरटेनिंग मिस्टर स्लोएन। ये एक हास्य उन्नीस सौ तिरसठ में यह हास्यास्पद नाटक है जो कूड़े के ढेर के किनारे पर आधारित है। मिस्टर स्लोएन जो बोर्डिंग के लिए जगह जगह तलाश करते हैं, एक मनोरोगी है जिसे मकान मालिक और उसके भाई द्वारा यौन संबंधों में लिप्त कर दिया जाता है। तो दोस्तों अपन पढ़ रहे थे अभी Joe Arten, Joe Arten को अपन ने पढ़ लिया। इसके बाद में अपन ने Joe Arten के बारे में ये देखा कि इन्होंने कुछ ब्लैंक कॉमेडीज का निर्माण किया था। उन्नीस सौ सड़सठ में चौंतीस साल की उम्र में उनकी हत्या हो गई थी और इनके प्रसिद्ध नाटक लूट और एंटरटेनिंग मिस्टर स्लोएन। इससे पहले अपन ने रॉबर्ट बोल्ट के बारे में पढ़ा। रॉबर्ट बोल्ट का क्वेश्चन बना था a man for all season, उन्नीस सौ साठ की इनकी रचना है। और रॉबर्ट बोल्ट जो दो बार ऑस्कर पुरस्कार जीते हैं वो लॉरेंस ऑफ अरेबिया और डॉक्टर जिवागो की पटकथा के लिए जीते हैं। तो दोस्तों अगले वीडियो में अपन ब्रेंडन बेहन को स्टडी करेंगे। यहाँ पर मैं ये भी बता दूं आपको कि अभी अपन ने जो ऑर्टन का स्टडी किया उनकी एक रचना थी what the Butler saw, what the Butler saw, ये भी इनकी एक रचना थी। तो इनकी प्रमुख रचनाएं हो गई लूट उन्नीस सौ पैंसठ, एंटरटेनिंग मिस्टर स्लोएन उन्नीस सौ तिरसठ और what the Butler सा और इनकी तीसरी रचना थी। अगले वीडियो में अपन ब्रेंडन बेहन के बारे में स्टडी करेंगे। तब तक के लिए जय हिंद।